नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आज की वीडियो में दोस्तो शेर जिसे पूरी दुनिया जंगल के राजा के नाम से जानती है क्या आप जानते हैं कि आखरिकार क्यों शेर को जंगल का राजा कहा जाता है पर ऐसी कौन सी वो बाते हैं जो हमें शेर से सीखनी चाहिए तो चलिए शुरुआत करते हैं नमबर वन, माइंड सेट दोस्तो शेर जब हाती को देखता है तो वह उसे अपने भोजन के रूप में देखता है जबकि हाती शेर से कई गुना भारी होता है और शेर की मानसिक्ता ऐसी होती है कि वो उसे खा जाएगा जबकि हाती यह सोचता है कि शेर उसे अपना शिकार पना लेगा तो दोस्तों ऐसे ही हम सभी को अपनी मान सिकता रखनी चाहिए कि हम अपने लक्षे को हासिल करके ही रहेंगे नमबर टूर फोकस दोस्तों शेर किसी दूसरे जानवर का शिकार करने से पहले उस पर अच्छे से फोकस करता है तभी वो अपने शिकार करता है ठीक वैसे ही हम सबी को अपने लक्ष को हासिल करने के लिए फोकस रहना होगा तब ही हम सफल हो पाएंगे दोस्तो शेर जब शिकार करता है उस वक्त उसका आत्म विश्वास काफी ज़्यादा होता है ठीक वैसे ही हमें खुद पर विश्वास करना होगा तब ही हम सफलों करेंगे